ग्रामिन शेत्रों में बली प्रतिपदा दिवस का विशेश महत्व है बली प्रतिपदा दिवस गाओं में बड़े ही हर्शोलास के साथ मनाय जाता है और आज भी ये पर्फ देखने का सयोग बन रहा है ग्रामिनों के नुसर दिवस गाओं में बली प्रतिपदा का सबसे महत्वपून दिन होता है और ये पर्फ काओं के मध्य में इस्तिध हनुमान मंदिर के खुले शेत्र में मनाय जाता था दरसल इस कोवरधन पूझा काओं में अलगी तरीके से मनाय जाता है इस्तान पर लकड़ी के दो खंबों को जमीन में कार दिया जाता है और डंडों के बीच गोधन की पूझा की जाती है समय गोधन और घास बिचा कर गोधन तयार किया जाता है और लकड़ी के खंबे पर गिरू लगाय जाता है जिसे देख कर गाउं की सभी गाई गुजर जाती है इसे एक एक करके किसी भी तरह से चोट नहीं लगती सभी गाउं के गोधन को पार करने के बाद उस थान से घास या घास की छड़ी को ग्रामीनों द्वारा घर ले जाय जाता है और इसके साथ बली राज की एक छवी मनाई जाती है और इसे हर घर में पूजा जाता है जब यह सहमारों मनाय जा रहा था इस पारंपरिक तैफार को देखने के लिए काव के युवा और बुढ़े बड़े संख्या में मौजू थे इन बिसे नियूज के लिए कैमरा परसन अमोल के साथ अभिशेक बान से करिपोर्ट